अब बाइयों को जानकारी देंगे बंफर के बारे में हम खान बंफर वहना वाले एक तो सपाई से काम करते हैं एक बहुती मजबूत काफी मजबूत काफी जबरजस्पे ना काम करते हैं यह 200 kg का बंफर है ऐसर फान से क्या उन पर यह आठीची चैनर है निचे च्छेंची प्लेट है च्छेंची प्लेट में हमने इसको ड़ेजाने काय मुझे को यहां से दिखाना आज यह च्छेंची प्लेट है इसमें हमने प्लेट लगाए यह और हमने इसको दो जंगा सपोर्ट किया है एक तो यहां पर शेंची नट लगाए हैं और यह टूल बोक्स में लगा आया है और यह मुर्गाड और चार नट में यहां पर सपोर्ट किया इसको यह सारा फोल्डिंग है सब चीजा लाग-लाग हो जाएग इसकी यह डाई-पांच की पतिया है तो और यह तीन इंची जाड़ा इसका दिखा प्रवां दूसरी तरह करते दिखाते हैं हमारे बंफर को आणा के आन बंफर को आणा तीन नंबर के पूरे तर्याणे में परसीद हैं मसूर है हम काफी दूनों से 25-30 साल से बंफर बनाते हैं हमारा काम जो है सपेशलिस्ट बंफर और डिजल ठैंक आई है बंदूक चत्री इस दर से भी दिखाई है सागी नहीं और यहां भी सपोर्ट किया है दूसरी साइड का है दो नट यहां पर आप छैसूट के और चार नट यहां पर सपोर्ट दिया है हमारे बंफर इस लिए परसीद है कि हम जो काम है वो तसली बस करते हैं सफाई का करते हैं हमारी जो फिनीशिंग है काफी अच्छी है काफी मजबूत है इसे हम कितना भी वजन दिखा सकते हैं कितनी भी ट्रेली दिखा सकते हैं कैसे यूटेशन कर सकते हैं ना तो यह मुड़ेगा हो ना यह पटेगा यह काफी जबर्जस्त है काफी मजबूत है और आपको एक फरकी मिलेगा आप यूटूब पर सर्च करना कि जो हमारी फिनीशिंग है सफाई है आप हमारा बंफर देखते ही पैचान जाएंगे के वागई काम में सफाई है और काफी मजबूत है और हमें एक बार से वाका मुखा जरूर दे किसान बायों से अफिल है कि बंफर एक ही बार लगता है बार बार नहीं लगता तो इसलिए अपने पैसे को सोच समझ कर खरच करें लुटेरों से बचे और काम अच्छा करवाएं अच्छा बंफर लगवाएं एक बार से वाका मुखा जबूर देदाने वाद के लो साल आज बाड़ बढ़िया लगा है कि आगए अधिने से अधिना अधिना फिल्साइब आई तो जया लगवाने के लिए यहां है नच्वागा है तो राजिए था को नहीं बढ़ा संपने हैं पर लगे हैं धूरा इवाइब भाई ताम ठीक